पंद्रह लीटर के ऑयल tin container बहुत काम के होते हैं। इसे खूबसूरत प्लांटर बिग साइज़ का बना सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. चालीस रुपये में यानी फोर्टी रुपीज़ में आप एक tin container कबाड़ी से ख़रीद सकते हैं या फिर किसी शॉप पर जहां ऑयल ये कंटेनर बिकते हैं, खाली कंटेनर ले सकते हैं। इसमें थोड़ा बहुत ऑयल रहता है, वो मैंने पलट लिया है और इसका थोड़ा सा पार्ट जो टिन का अपर पार्ट था उसको मैंने कट करके निकाल दिया हुआ है और काटने के लिए मैंने सीज़र की ही हेल्प ली थी। और उसके बाद हमने एजिस को हथौड़ी की हेल्प से स्मूथ बनाया है ठोक कर। और अब इसमें बनाने हैं ड्रेनेज होल। तो इसमें पाँच या छः ड्रेनेज होल हम तैयार कर लेंगे। बस एक कील की हेल्प से ठोक कर आप इस तरीके के होल बना सकते हैं। ड्रेनेज होल होना बहुत ज़रूरी होता है ताकि एक्स्ट्रा वाटर ये निकाल सके। ये काफ़ी गंदा था, मैं इसको साफ़ कर लेती हूँ। अब देखिए मैंने इसको वॉश करके साफ़ कर लिया है और अब इस पर कोई ग्रीसी ग्रीसी सा कुछ नज़र नहीं आ रहा है। इसके बाद टाइम है पेंट करने का, तो ये ब्राउन कलर में नहीं लगाऊंगी। मैंने पहले वाला प्लांटर आपको जो दिखाया उस पर मैंने लगाया था रेड कलर, लेकिन अब मैं इस पर लगाऊंगी येलो कलर। तो मैंने इस पर इनेमल पेंट लगाया है जो ग्रिल या लोहे या टिन पर किया जाता है। ये बहुत मजबूत पेंट होता है और वाटरप्रूफ होता है, जिसकी वजह से पानी से ये धुलता नहीं। वाटरिंग तो करना ही पड़ती है पौधे में। इसके बाद इसको ड्राई करने के बाद हल्का फुल्का सा डेकोरेट कर लेते हैं। मैं अपने गार्डन को जंगल लुक में हमेशा देखना पसंद करती हूँ, इसी वजह से ऐसी चीज़ें वहाँ पर क्रिएट करती हूँ जिससे कि नेचुरलिटी आए उसके अंदर और ऐसा लगे कि हम नेचर के बीच में हैं। तो ये है mashroom और मैं इसी तरह से जिस तरह से आपको दिखा रही हूँ ड्रॉ कर लिया है हल्का कोयले से पहले थोड़ा सा, और फिर मैं पेंट की हेल्प से इसको पेंट कर रही हूँ और इसमें कुछ लीव्स वगैरह। तो mashroom बनाने के लिए आप इस तरह से ड्रॉ कीजिए और राउंड शेप में भी mashroom बनाए जा सकते हैं, लेकिन ये mashroom इस तरीके का कुछ नेचुरलिटी देता है। और ये सारे कलर्स ही इनेमल कलर हैं, यानी कि ग्रिल वाले लोहे पर पेंट करने वाले कलर हैं। अगर ये थोड़े से थिक हैं तो इस पर तारपीन ऑयल दो बूंद तीन बूंद मिलाकर इसको आप थिन कर सकते हैं। और कुछ इस तरह से मैंने बॉर्डर लाइन ड्रॉ किया हुआ है और ब्रश में जो बचा हुआ पेंट रहता है उसे मैं डॉट लगा देती हूँ और फिर उसके बाद वॉश करके अपना ब्रश दूसरा कलर यूज़ करती हूँ। तो यहाँ मैं ब्लू कलर से mashroom के ऊपर डॉट बना रही हूँ, ये छोटे-छोटे से डॉट। ये mashroom की पेंटिंग मुझे बहुत खूबसूरत लगती है, मेरे फेवरेट डिज़ाइन में से एक है।
मैंने दो प्लांट की शॉपिंग अभी कुछ टाइम पहले की थी और जिसमें से एक प्लांट को मैंने रिपोर्ट कर दिया, वो रात की रानी का था। अब मेरे पास एक प्लांट और बचा है। मैं नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ इसी कंटेनर में उसकी रिपोर्टिंग शेयर करूँगी। तो mashroom यहाँ पर रेडी हो चुका है पेंट होने के बाद। अब थोड़ी सी ड्राइंग और, यानी कि ग्रीन लीव्स और ब्राउनिश टच हम दे देते हैं इसके स्टेम में, mashroom के स्टेम में। तो यहाँ पर हमारा mashroom रेडी हो गया है और अब थोड़ी सी डिज़ाइनिंग और ख़ूबसूरत टच इसको देते हैं। छोटे छोटे से डॉट ऑरेंज शेड में मैं इसको यहाँ पर कवर कर रही हूँ। आपको जो डिज़ाइन पसंद हो आप उस तरीके से इस कंटेनर में बना सकते हैं। ये कंटेनर काफ़ी लाइट वेट होते हैं और बड़े से बड़ा fruit plant आप इसमें ग्रो कर सकते हैं, फ्रूटिंग भी होती है। तो ये लीजिए ज़मीन की ग्रीन ग्रीन ग्रास और थोड़ी सी लीव्स। बस ये थोड़ा सा जंगल लुक तैयार हो रहा है हमारा। और इसके बाद इसकी रिपोर्टिंग हम आपके साथ बाद में ही शेयर करेंगे कि इतने बड़े tin container को हम कैसे फिलअप करें और इसमें कैसी सॉइल तैयार करें और इसको किस तरह से डिज़ाइनिंग करें, क्योंकि इस कंटेनर को एक कॉर्नर डेकोरेट करने में भी यूज़ किया जा सकता है। ये देखिए थोड़ी थोड़ी लीव्स बना देने के बाद अब ये काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। आपके हिसाब से ये खूबसूरत लग रहा है या नहीं, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर क्लियर कीजिएगा। और नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार कीजिए जब हम इसकी फिलिंग करेंगे। तब तक इसको हम ड्राई करने के लिए रख देते हैं। और अगर आपको ये यूज़फुल सा वीडियो यूज़फुल लग रहा हो तो लाइक कीजिए और चाहे तो शेयर भी कर लीजिएगा, अच्छे अच्छे से कमेंट कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे और सारे यूज़फुल वीडियोस देखने के लिए और ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कीजिए। साइड में एक प्यारी सी वीडियो क्लिप देखिए कि प्लांट लगा इसमें कैसा लगता है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।